गणित का प्रश्नावली 1.3 पहला क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है कि अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, ये हमको सिद्ध करना है। फर्स्ट क्वेश्चन, अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, ऐसा क्वेश्चन है हमारे सामने, सिद्ध करना है। तो कैसे करेंगे इसको? अब इस तरह के अपरिमेय सिद्ध करने वाले क्वेश्चन में हम विपरीत मानते हैं। अपरिमेय दिया है, हम मान लेंगे परिमेय है। लिखेंगे कैसे? माना अंडर रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, माना अंडर रूट फाइव एक परिमेय संख्या है। अब जब अंडर रूट फाइव एक परिमेय संख्या है तो इसको हम ए बटा के बी के रूप में लिख सकते हैं। लिखेंगे ए बटा के बी जहां b not equal to zero. और एक शब्द और बढ़ाना पड़ेगा कि ए बी पूर्णांक है तथा एक के अतिरिक्त, एक के अतिरिक्त और कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, और कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, ऐसा गुणनखंड नहीं है, ऐसा हम लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पे कि दोनों पक्षों का हम वर्ग कर देते हैं। दोनों पक्षों का वर्ग करने पर लिखेंगे हम कि दोनों पक्षों का वर्ग करने पर जब हम दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो अंडर रूट पाँच की स्क्वायर करने पर पाँच बन जाएगा और ए का स्क्वायर करने पर ए स्क्वायर और बी का बी स्क्वायर। अब यहाँ पे हम इसको क्या लिख सकते हैं, फाइव बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर, ऐसा फाइव बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर। अब यहाँ पे हमको दिख रहा है कि ए स्क्वायर यहाँ पे है और यहाँ पे पाँच है, तो हम लिखेंगे क्या, पाँच ए स्क्वायर को विभाजित करता है, पाँच ए स्क्वायर को विभाजित करता है, अतः पाँच ए को भी विभाजित करेगा, पाँच ए को भी विभाजित करेगा, ऐसा हम लिखेंगे।
बराबर ए। अब क्या करते हैं कि इस, इसके, इसका में दोनों पक्षों का हम स्क्वायर करेंगे, लेकिन यहाँ पे एक बात हम लिखेंगे समीकरण नंबर फर्स्ट, इसको हम लिख देते हैं ऐसा। अब ध्यान दें कि जो ए की वैल्यू है यहाँ पे फाइव के टर्म में हो गई, तो हम लिखेंगे कि ए बराबर पाँच के का मान समीकरण फर्स्ट में रखने पर, समीकरण फर्स्ट में रखने पर, जो हम इसमें रख दिए तो हो गया इधर का फाइव बी स्क्वायर बराबर एक वैल्यू फाइव के टर्म में है तो स्क्वायर कर दिए इधर। अब जब यहाँ पे स्क्वायर करेंगे तो इधर क्या हो जाएगा, फाइव बी स्क्वायर बराबर ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर। इसको फर्दर हल कर दिए तो हो गया बी स्क्वायर बराबर पाँच के स्क्वायर। आ गई बात यहाँ पे। अब हम वही लिखेंगे जो इसके पहले हमने लिखा था। यहाँ पे दिख रहा है कि पाँच के स्क्वायर बी स्क्वायर बराबर पाँच के स्क्वायर, तो लिख देंगे पाँच बी स्क्वायर को विभाजित करता है, पाँच बी स्क्वायर को विभाजित करता है, पाँच बी स्क्वायर को विभाजित करता है, अतः पाँच बी को भी विभाजित करेगा, अतः पाँच बी को भी विभाजित करेगा, ऐसा पाँच बी को भी विभाजित करेगा, ये हम लिख दिए। उसके बाद का प्रोसेस क्या होगा, अब हम यहाँ पे लिखेंगे कि एक के अतिरिक्त, एक के अतिरिक्त पाँच भी ए व बी का अभाज्य गुणनखंड है। लेकिन हमने दूसरा चीज़ माना था, हमने तो माना था कि एक के अतिरिक्त कोई अभाज्य गुणनखंड है ही नहीं, ये तो गलती आ गया ना, तो पाँच कहाँ से आ गया इसमें? तो ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि हमने अंडर रूट पाँच को परिमेय संख्या मान दिया। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि ऐसा हमारी त्रुटिपूर्ण, हमारी त्रुटिपूर्ण कल्पना के कारण हुआ, कल्पना के कारण हुआ है कि अंडर रूट पाँच एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। साठ में लिख रहे हैं, समझ जाना, अंडर रूट पाँच एक परिमेय संख्या। तो अब सिद्ध क्या हुआ, तो जब अंडर रूट पाँच एक परिमेय संख्या, ये बात गलत है तो सिद्ध तो यही होगा ना कि अतः सिद्ध होता है, अतः सिद्ध होता है अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, ऐसा अपरिमेय संख्या। ये क्वेश्चन तो हो गया। अब कई बार इसको देखें और समझने की कोशिश करें। चलते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। अब देखो दूसरे प्रश्न में क्या लिखा है कि three plus two under root five एक अपरिमेय संख्या दिखाना है। Three plus two under root five एक अपरिमेय संख्या है, ये दिखाना है हमको, ऐसा। Three plus two under root five ये। अब हम इसको हल करेंगे तो लिखेंगे माना three plus two under root five एक परिमेय संख्या है। Three plus two under root five एक परिमेय संख्या है, ऐसा हमने लिख दिया। हमने उल्टा मान लिया ना, अपरिमेय दिया तो हमने परिमेय मान लिया। अब हम क्या लिखेंगे, three plus two under root five is equal to a by b और b not equal to zero. जहां हमको लिखना होगा ए बी पूर्णांक है, पूर्णांक है तथा एक के अतिरिक्त कोई भी अभाज्य गुणनखंड नहीं है। एक के अतिरिक्त कोई भी अभाज्य गुणनखंड नहीं है, ऐसा हम लिखेंगे। अब यहाँ पे देखें कि जब ए उसके अभाज्य गुणनखंड नहीं, अब हमको क्या करना है, इसको लिखना है two under this imply that, this imply that two under root five equal to a by b, और इधर का जो प्लस का तीन है उस साइड जाएगा तो माइनस का तीन हो जाएगा, ऐसे। तो फाइनल यदि हम लिखें तो इसको लिख सकते हैं a minus three b by b, ऐसा ये चीज़। उसके बाद अंडर रूट फाइव को इक्वल टू हम करें तो यहाँ पे लिख सकते हैं वन बाई टू और इधर का a minus three b by b. ये अब ये बताओ कि one by two a minus three b by b क्या है, परिमेय है कि अपरिमेय है? ये तो परिमेय है ना, ये तो परिमेय है ना। यहाँ पे हम लिखेंगे, यहाँ पे दायां पक्ष, दायां पक्ष एक परिमेय संख्या है, दायां पक्ष एक परिमेय संख्या है, जबकि अंडर रूट पाँच क्या है, एक अपरिमेय संख्या जो कि हम लोग पहले ही सिद्ध कर चुके हैं। एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या जो कि हम लोग पहले ही सिद्ध कर चुके हैं। अब ये बताओ कि अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या हो गई, एक बटा के दो, कोष्टक में ए माइनस थ्री बी बटा के बी एक परिमेय संख्या हो गई, तो क्या ऐसा हो सकता है? कभी नहीं होगा। एक परिमेय संख्या अपरिमेय संख्या के बराबर नहीं होगी। इसलिए अभी ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हमने गलत मान लिया ना।
तो हम लिख देंगे सीधे कि ऐसा त्रुटि इसलिए उत्पन्न हुआ क्योंकि हमने, हमारा जो कल्पना है वो गलत है कि under three plus two under root five एक परिमेय संख्या है। यानी सही बात ये है कि three plus two under root पाँच एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, ऐसा हमको बताना पड़ेगा। हम यहाँ पे लिखेंगे कि ऐसा विरोधाभास इसलिए उत्पन्न हुआ, लिख दो यहाँ पे, ऐसा विरोधाभास इसलिए उत्पन्न हुआ, ऐसा विरोधाभास इसलिए उत्पन्न हुआ, इसलिए उत्पन्न हुआ क्योंकि हमारी कल्पना त्रुटिपूर्ण है, क्योंकि हमारी कल्पना त्रुटिपूर्ण है बच्चे, क्योंकि हमारी कल्पना ही त्रुटिपूर्ण हो गई तो समस्या तो खड़ी हो जाएगी ना अलग से, कि हमारी कल्पना त्रुटिपूर्ण है, हमारी कल्पना त्रुटिपूर्ण है। अतः क्या पता चला कि थ्री प्लस दो अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। अब चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की ओर, क्या कहता है ये। तीसरे प्रश्न में भी वही दिखाना है, अपरिमेय संख्या है। कैसे दिखाएंगे? एक बटा के अंडर रूट दो एक अपरिमेय संख्या है। तीसरे में तीन क्वेश्चन है, लिखा है कि एक बटा के अंडर रूट दो एक अपरिमेय संख्या है, बताओ। तो मान क्या लेंगे? ये दिखाना है कि अपरिमेय संख्या है, ऐसा दिखाओ। हल क्या करेंगे इसका? फर्स्ट का हम लिखेंगे कि अंडर रूट दो मान लेते हैं, माना माना एक बटा के अंडर रूट दो एक परिमेय संख्या, हम साठ में लिख रहे हैं, समझ जाना। अंडर रूट दो, एक बटा के अंडर रूट दो एक परिमेय संख्या। तो जब एक बटा के अंडर रूट दो एक परिमेय संख्या हो गई तो इसको हम एक बटा के बी के रूप में भी तो लिख सकते हैं, और लिखेंगे b not equal to zero, जहाँ पर कि वही वाला फॉर्मेट पुनः लगाएंगे, ए बी पूर्णांक है, ऐसा ए भी पूर्णांक है तथा एक के अतिरिक्त, एक के अतिरिक्त इनका और कोई, इनका और कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है, ऐसा लिखें। ठीक है। अब देखो इधर, अब इसको हम सीधे पलट देते हैं तो लिख देंगे अंडर दो बराबर बी बटा के, अंडर दो बराबर बी बटा के। अब सीधे लिखना है दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, अगला दोनों पक्षों में वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, ऐसा लिखें, वर्ग करने पर जब हम वर्ग कर देंगे तो आएगा क्या, अंडर दो के स्क्वायर दो, बी के स्क्वायर बी, ए के स्क्वायर ए। फाइनल क्या लिखा आएगा, टू ए स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर हो गया। अब वही वाली बात जो हम लोग पहले हम किए थे, अब सीधे लिखेंगे कि दो बी स्क्वायर को विभाजित करता है, दो बी स्क्वायर को विभाजित करता है, अतः दो बी को भी विभाजित करेगा, अतः दो बी को भी विभाजित करेगा, ऐसा लिख देंगे, ठीक है, अतः दो बी को भी विभाजित करेगा। अब बताओ, जब दो बी को भी विभाजित कर देगा तो हम लिख सकते हैं ना कि बी बराबर टू के, बी बराबर टू के हम लिख देंगे भाई, क्योंकि दो बी को भी विभाजित करता है। तो अब हमको क्या लिखना पड़ेगा, इस जो पहला समीकरण है इसको हम लिख देते हैं, फर्स्ट समीकरण ये। अब जो है समीकरण फर्स्ट में हम नेक्स्ट स्टेप लिखेंगे, समीकरण फर्स्ट में b बराबर टू के रखने पर, b बराबर टू के यदि हमने रख दिया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू ए स्क्वायर बराबर फोर के स्क्वायर, सही है, क्योंकि b का मान हमने यदि टू के रखा तो b square का मान तो फोर के स्क्वायर हो जाएगा ना। तो अब हो गया कि टू ए स्क्वायर बराबर फोर के स्क्वायर। अब इसको कैंसिल करें थोड़ा, तो क्या लिखेंगे इधर का, ए स्क्वायर बराबर टू के स्क्वायर। और वही बात यहाँ पे आ गई कि टू ए स्क्वायर को विभाजित करता है, अतः टू ए को भी विभाजित करेगा। ऊपर लिखते हैं, यहाँ पे हम लिख देंगे
मोबाइलिया सब अंकित का खाली हो छा मांगत हो छा। ए अभी अभी
टू
अभी नो खाली भी पढ़ावत।
ए स्क्वायर को विभाजित करता है, टू ए स्क्वायर को विभाजित करता है, अतः टू ए को भी, अतः टू ए को भी विभाजित करेगा, अतः टू ए को भी विभाजित करेगा। ये हो गया। अब ये देखें कि दो का जो कॉमन ए और बी का एक के अतिरिक्त कॉमन और कौन मिल गया, दो। लेकिन ये ऐसा क्यों हुआ? अब इधर हम देख रहे हैं कि दो बी को विभाजित करता है, दो ए को विभाजित करता है, तो दो मिल गया ना कॉमन फैक्टर एक के अतिरिक्त ए बी का। तो ऐसा इसलिए संभव हुआ क्योंकि हमने गलत ही मान लिया। तो हम सीधे लिखेंगे कि ऐसी स्थिति, ऐसी स्थिति इसलिए उत्पन्न हुई, ऐसी स्थिति इसलिए उत्पन्न हुई क्योंकि हमारी कल्पना त्रुटि पूर्ण थी कि अंडर एक बटा के अंडर रूट दो एक परिमेय है। अतः सिद्ध होता है, अगला लाइन जोड़ना होगा हमको, अतः सिद्ध होता है कि एक बटा के अंडर रूट दो एक परिमेय संख्या। समझिए, हम यहाँ पे लिखेंगे कि अतः सिद्ध होता है, अतः सिद्ध होता है, अतः सिद्ध होता है कि एक बटा के अंडर रूट दो एक अपरिमेय संख्या है, ऐसा हम लिख देंगे। समझिए, बस वैसे ही सेकेंड और थर्ड का भी कर लेते हैं। यह भी आसान क्वेश्चन है, सेम उसी तरह से होगा जैसे ये सब हो रहा है, लगा दे रहे हैं। वैसे ज़्यादातर बातें हम बोल देंगे, समझ लेना लोग। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो लिखा है कि seven upon under root five एक अपरिमेय संख्या है, दिखाना है हमको। सेकेंड क्वेश्चन इसमें, थर्ड का second, seven upon under root five, third का सेकेंड। देखिए सेवन अपान, अरे क्या लिखा है, सेवन अंडर रूट फाइव, ऐसे इसको अपरिमेय संख्या है, तो बस वही लिखना है कि माना सेवन अंडर रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है ऐसा। अब जब परिमेय संख्या है तो seven under root five is equal to A by B, अब लिख देंगे B not equal to zero, फिर वही लिख देना जहाँ ए बी पूर्णांक है और एक के अतिरिक्त क्या कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। हम लिख नहीं रहे हैं, बस समझ जाना क्योंकि सब में ऐसे ही किया गया है। अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे इधर, और हम इधर कर देंगे अंडर रूट पाँच बराबर ए बटा के सेवन, ए बटा के सेवन बी हो गया। अब देखो ए और बी क्या है, पूर्णांक है, ए और बी पूर्णांक है, यानी कि जो ए बटा के सात बी है ये हमारा ये है परिमेय संख्या, ये हमारा परिमेय संख्या है। लेकिन हम पहले से ही जानते हैं कि अंडर रूट पाँच एक क्या है, अपरिमेय संख्या है, अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो क्या ऐसा संभव है कि एक अपरिमेय संख्या एक परिमेय संख्या के बराबर हो? ऐसा संभव नहीं है। तो फिर वही बात हम लिखेंगे कि ऐसा विरोधाभास इसलिए उत्पन्न हुआ क्योंकि हमारी कल्पना त्रुटिपूर्ण है कि सात अंडर रूट पाँच एक परिमेय संख्या, यानी जो हम ये मान रहे हैं कि सात अंडर रूट पाँच एक परिमेय संख्या, ये बात हमारी गलत है। तो सही क्या है? सही ये है कि सात अंडर रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है ऐसा। ठीक है, अब आगे चलते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ। तीसरे का तीसरा देखें, तीसरे का तीसरा क्वेश्चन देखें, लिखा क्या है, छः प्लस अंडर रूट दो, छः प्लस अंडर रूट दो लिखा है। ये भी आसान है, हो जाएगा। यहाँ पे लिखा है तीसरे का तीसरा छः प्लस अंडर रूट दो, छः प्लस अंडर रूट दो एक अपरिमेय संख्या हमको दिखाना है। बस वहीं करा धरा, माना छः प्लस अंडर रूट दो एक परिमेय संख्या है। अरे जब परिमेय संख्या है तो six plus under root two equal to A by B तो लिखेंगे, where B not equal to zero, और लिख देंगे जहाँ ए बी पूर्णांक है और एक के अतिरिक्त ए बी का कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। तो उसके बाद हम इसको क्या लिख देंगे, अंडर रूट दो बराबर ए बटा के बी माइनस का छः, this implied at under root दो बराबर ए माइनस छः बी बटा के बी। अब देखो भाई, ए माइनस छः बी बटा के बी क्या है, एक परिमेय संख्या है ना, क्योंकि ए और बी पूर्णांक है। ठीक है, तो अब लिख दो कि दायां पक्ष हमारा पूर्णांक है और बायां पक्ष, दायां, दायां पक्ष हमारी परिमेय संख्या हो गई और बायां पक्ष क्या हो गया, अपरिमेय संख्या हो गई। तो इसके ऐसा तो संभव है नहीं कि एक परिमेय संख्या हो जाए एक अपरिमेय संख्या हो जाए बराबर हो जाए, ऐसा कहाँ संभव है। तो अब क्या करते हैं हम, अब सीधे लिखेंगे यहाँ पे ये ऐसी स्थिति इसलिए उत्पन्न हुई क्योंकि हमारी कल्पना त्रुटिपूर्ण थी, हमने ये मान लिया था कि six plus under root two ये क्या है, अपरिमेय संख्या, परिमेय संख्या है। तो सही क्या होगा भाई, six plus under root two एक अपरिमेय संख्या है, ये सही हो जाएगा। तो इस तरह से हमने बताया। अब इस चैप्टर के 1.3 के सारे वीडियो देखें, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हमने बोली हैं, सिर्फ लिखी नहीं है, वो लिखे हुए मिलेंगे पहले दूसरे क्वेश्चन में। ठीक है, तो सारा कुछ तो लिखने की ज़रूरत है नहीं, हम इतना बोल रहे हैं तो समझना पड़ेगा आपको अच्छी तरह से, और ऐसे ही हम लगाएंगे एग्जाम में पूरे मार्क्स मिलेंगे। तो हमारे साथ बने रहें और जुड़े रहें। उसके बाद हम नए नए वीडियो से लेकर के आते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।